कल डिसाइड होगा, इंडिया गडवंधन की मीटिंग है सारे स्टैटिजीज अगर यही मैं बोलूगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए आपकी रॉग इंफिलमेशन है अब मैं पूछ रहा हूँ, अब आपसे पूछ रहा हूँ बहुत बहुत धन्यवाद आगे आप आएंगे वोई सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो कल डिसाइड होगा, इंडिया गडवंधन की मीटिंग है कल हमारा लाइन डिसाइड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इंडिया गटबंदन डिसाइड करेगा उस पे हम एक्शन लेंगे सर खरगे साथ भी आपसे पूछना चाहते थे कि यहां पे बीजेपी में जश्न हो रहा है और उनके साब से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है तो एंडिये सरकार बना रही है तो यहां पर क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पर प्रधान मंत्री नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्वस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटिजीज अगर यहीं मैं बोलूंगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी यह जो मैंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं या सरकार प्रना चाहते हैं आप चाहते क्या हैं नहीं देखि हैं बाकी पार्टियां हैं और उनके साथ अभी हमारा डिसकाशन नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा यूपी यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे जाधा पुलिटिकल विजडम मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं बहुत सारे स्टेट्स ने कमाल करके उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा की है और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं स्पेशल कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का इंडिया गडबंधन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी और इसमें यूपी में एक और बाद मैं बोल देता हूँ एक और बाद यूपी के बार में बोल देता हूँ इसमें मेरी बेहन Priyanka Gandhi का भी काम है तो यहां पीचे खुपी होई है